डिम्पल यादब और अखलेश यादब की जुगल बंदी पती पतनी मिलकर साइकिल चलाएंगे आज अखलेश यादब जल्द ही कारकरम इस थल पर पहुँचेंगे डिम्पल यादब पहले से ही कन्नौज में है मौजूद देखिए क्या है सपा के कारकरम की पूरी रूप रेखा उतर प्रदेश में आज समाजवादी पार्टी की साइकिल यात्रा का आयोजिट किया जा रहा है लखनौ में इसकी शुरुआत खुद समाजवादी पार्टी की राष्टे अध्यक्ष और पूर्व मुक्मंत्री अखलेश यादब करने वाले हैं जिसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई है पूर्व सीम अखलेश यादब समाजवादी पार्टी मुक्याले 19 विक्रमादित मार्ग से साइकल लेकर कुछ देर में जनेश्वर में शिर पार्ख पहुँचेंगे वहीं अखलेश यादब की पत्नी और पूर्वसान सा डिमपल यादब कन्नौज में साइकल यात्रा को हरी जंडी दिखा कर रवाना करेंगी जिसके लिए वो कन्नौज पहुच चुकी है ये साइकल यात्रा 6 मुतों, महगाई, कानून व्यवस्था, क्रशी कानून, विरोजगारी, आरक्षन और आजम खान की रहाई को लेकर निकाली जा रही है लखनौ में समाजवादी साइकल यात्रा पार्टी कार्याले विक्रमा दित्मार्ग से शुरू होकर लारेटो चौराहा, कालिदास चौराहा, जिया मौउ, 1090 चौराहा, जैप्रकाश नारायन, अंतरराश्य केंद्र, फिरोज कैफे, CMS चौराहा, दयाल चौराहा होते हुए साड़े 6 किलो मीटर की दूरी तैकर के पार्क पहुँचेगी जनेशुर मिश्रा पार्क में अखले श्यादव जनेशुर मिश्र की प्रतिमा पर मालयारपन करेंगे, बता दें आज जनेशुर मिश्रा का 89 जन्म दिन है, आज हर जिले में समाजवादी पार्टी के वरिष्ट नेता, साइकिल यातरा को हर जंडी दिखा कर रवाना इस सम्बंद में वरिष्ट नेताओं को जिले का प्रभारी बनाया गया है, उनको जिलों में रहकर यातरा की कमान संभालने के लिए कहा गया है, कई जिलों में तो साइकिल यातरा का आगाज हो चुका है और कई जगे कुछ देर में साइकिल यातरा का आगाज होगा, फिल ह हाल तु सब की नजर सपा की कदावर नेताओं पटिकी है देखना ये है कि साइकल यात्रा से सपा को कितना लाब होता है ब्यूरो रिपूर्ट मीडिया हल चल